नमस्कार, जोहार। झारखंड का एकमात्र सरकारी न्यूज चैनल cleannews में आपका स्वागत है। समस्या किसान से जुड़ा हो या हो पारा शिक्षकों का मुद्दा, हर खबर पर होगी हमारी पैनी नजर। सभी खबर सिलेक्टेड और काम की है, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। साथ ही आप न्यूज को किस गांव या शहर से देख रहे हैं, हमें कमेंट में जरूर बताइए। आज का लाइक एम 100 रखते हैं, उम्मीद है कि आप इसे पूरा करेंगे। और रोजाना पंचायत चुनाव का अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए जानते हैं आज का मुख्य समाचार।
झारखंड में 6 मई तक बढ़ा लॉकडाउन, पहले से चल रही पाबंदियों और छूट में होंगे बदलाव। झारखंड में कोरोना की लगातार बिगड़ती स्थिति को देखते हुए स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह को 6 मई के सुबह 6 बजे तक के लिए बढ़ा दिया गया है। मुख्यमंत्री hemant soren ने बुधवार को स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह एवं राज्य में कोरोना संक्रमण की स्थिति पर आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक में यह निर्णय लिया। उन्होंने पहले से चल रहे लॉकडाउन के नियमों में बदलाव की बात कही है, यानी पाबंदियों में छूट और बदलाव किया जा रहा है। अब दुकानें दोपहर 2 बजे तक ही खुली रहेंगी। इसे लेकर लोगों को दोपहर 3 बजे तक मूवमेंट करने की इजाजत होगी।
आन हालात को देखते हुए हम लोगों ने स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह का समय अवधि बढ़ाने का निर्णय लिया है और वो मई 6/5/2021 तक बढ़ाया जाएगा, सुबह 6 बजे तक।
झारखंड में 6 मई तक बढ़ा मिनी लॉकडाउन, जाने दोपहर 2 बजे के बाद किन दुकानों को खोलने की मिली छूट और कौन रहेगा बंद। झारखंड में 6 मई 2021 तक बढ़े मिनी लॉकडाउन के मद्देनजर हेमंत सरकार ने मेडिकल, हेल्थ केयर, मेडिकल सामान वाले दुकानों को छोड़कर सभी दुकानों को दोपहर 2 बजे के बाद बंद करने का फैसला लिया है। इसके अलावा PDS की दुकानें दोपहर 2 बजे तक ही खुली रहेगी। पेट्रोल पंप, LPG और CNG outlet खुले रहेंगे। राशन की दुकानें दोपहर 2 बजे तक खुली रहेंगी। अगर जरूरत पड़ी तो होम डिलीवरी की व्यवस्था की जाएगी। थोक वस्तुओं की दुकानें, खुदरा वस्तुओं की दुकान, फुटपाथ बेचने वाले फल, सब्जी, अनाज के अलावा दूध, दूध से निर्मित सामान, पशु आहार, मिठाई दुकानें भी 2 बजे के बाद नहीं खुलेगी। होटल और रेस्टोरेंट में बैठकर खाने की पाबंदी रहेगी। सिर्फ होम डिलीवरी की छूट रहेगी। नेशनल हाईवे, स्टेट हाईवे के ढाबे खुले रहेंगे। खदान आपूर्ति वाहनों का परिचालन चलने की भांति होगा। लोडिंग और अनलोडिंग की व्यवस्था पूर्व की भांति रहेगी। कृषि से जुड़े दुकानें दोपहर 2 बजे तक ही खुली रहेंगी। औद्योगिक और खनन गतिविधि पहले की भांति रहेगी। निर्माण कार्य, खासकर मनरेगा से जुड़े कार्य जारी रहेंगे। वहीं निर्माण कार्य में संबंधित दुकानें भी दोपहर 2 बजे के बाद बंद हो जाएगी।
झारखंड के सीएम hemant soren ने देश के रक्षा मंत्री से कहा, रक्षा मंत्री जी, झारखंड के हमारे भाइयों का शव घर भिजवाने में मदद करें। मुख्यमंत्री hemant soren ने रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह से मंगलवार को दूरभाष पर बात कर जोशी मठ में ग्लेशियर टूटने से मृत झारखंड के 11 निवासियों को पार्थिव शरीर परिवार को वापस भेजने को लेकर अपनाए जा रहे सीमा सड़क संगठन के रवैये पर खेद जताया है। मुख्यमंत्री ने रक्षा मंत्री से आग्रह किया है कि वो अपने अधीनस्थ अधिकारियों को इस संबंध में आदेश दे ताकि मृत मजदूरों का उनके परिजन अंतिम संस्कार कर सके। पिछले 24 घंटे में फिर 6020 नए मरीज मिले, 131 संक्रमितों की गई जान, एक्टिव मरीज की संख्या पहुंची 50,000 पर। झारखंड में कोरोना की रफ्तार थम नहीं रही है। पिछले 24 घंटे में फिर 6020 नए मरीज मिले। इसमें सबसे ज्यादा 1574 लोग रांची के हैं। मगर राहत की बात यह है कि राज्य में 4247 लोग ठीक भी हुए हैं। ठीक होने वाले रांची के 769 और पूर्वी सिंहभूम के 706 लोग हैं। इसके साथ ही राज्य में एक्टिव मरीजों की संख्या बढ़कर 51,252 हो गई है। राज्य में एक दिन में रिकॉर्ड 131 लोगों की मौत हुई। इसमें सबसे ज्यादा 61 मृतक रांची के हैं। झारखंड पुलिस के 4 एसपी, 10 डीएसपी सहित 512 पुलिसकर्मी कोरोना संक्रमित। झारखंड पुलिस के 4 एसपी, 10 डीएसपी, 19 पुलिस इंस्पेक्टर, 108 दरोगा सहित 512 पुलिस पदाधिकारी कर्मी कोरोना वायरस से संक्रमित हो गए हैं। कोरोना वायरस का कहर इस कदर जारी है कि हर दिन संक्रमित पुलिस पदाधिकारी कर्मियों की संख्या बढ़ती जा रही है। 3 दिन पहले जहां झारखंड पुलिस में संक्रमितों की संख्या 370 थी, वहीं दूसरे दिन यह संख्या 461 हो गई और अब यह संख्या बढ़कर 512 पर पहुंच गई है। अब तक कोरोना वायरस ने झारखंड पुलिस के एक डीएसपी सहित 20 पदाधिकारी कर्मियों की जान भी ले ली है। जानिए कौन है रांची के ऑक्सीजन मैन। ऑक्सीजन के संकट के बीच 90 लोगों को ऐसे बचाई जान, फूलती सांसों से लोगों को दिला रहे हैं राहत। कोरोना के कहर और झारखंड के फूलती सांस को राहत देने के लिए कई समाज सेवक व संगठन आगे आ रहे हैं। इन्हीं में से एक है रांची के इंद्रजीत सिंह, जो अपनी टीम के साथ मिलकर लगातार राज्य के जरूरतमंदों को राहत पहुंचाने में लगे हुए हैं। उन्होंने इस महामारी के दौरान करीब 90 लोगों की जान बचाई। प्रभाव खबर के सुमित कुमार वर्मा के साथ विशेष बातचीत में उन्होंने बताया अपने काम करने के तरीके के बारे में। 18 साल के लिए कोरोना वैक्सीन रजिस्ट्रेशन हुआ शुरू, वो भी बिल्कुल मुफ्त। झारखंड में 18 से 44 वर्ष के नागरिकों का कोरोना टीकाकरण के लिए बुधवार से रजिस्ट्रेशन शुरू हो गया। हालांकि 1 मई से टीकाकरण शुरू होने पर सभी संशय में है। दरअसल इस आयु वर्ग के लोगों को टीकाकरण के लिए कंपनियों से टीका मिलने पर अभी तक ठोस आश्वासन नहीं मिल पाया है। राज्य सरकार 25 लाख डोज को लेकर लगातार कंपनियों से बात कर रही है। ऐसे में इस आयु वर्ग के लिए टीका उपलब्ध होने पर ही टीकाकरण शुरू हो पाएगा।
हज हाउस रांची में बनेगा 250 ऑक्सीजन बेड का कोविड अस्पताल। राजधानी रांची का हज हाउस कोविड अस्पताल बनेगा। केंद्रीय मंत्री सह हज कमेटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन मुख्तार अब्बास नकवी ने इसकी मंजूरी दे दी है। गौरतलब है कि राज्य हज कमेटी के चेयरमैन सह जामताड़ा के विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी ने हज हाउस को कोविड अस्पताल बनाने का प्रस्ताव दिया था। हज हाउस में 250 ऑक्सीजन युक्त बेड का निर्माण किया जा सकता है। डॉक्टर इरफान अंसारी ने मंगलवार को 3 माह का वेतन मुख्यमंत्री राहत कोष में देने का निर्णय भी किया। जानिए केंद्र सरकार की दो प्रमुख बीमा योजना के बारे में। केंद्र सरकार की दो प्रमुख बीमा योजनाएं पिछले कई वर्षों से चल रही है। सबसे अहम है कि इन दोनों योजनाओं की प्रीमियम राशि भी बेहद कम है, इसलिए अधिसंख्य लोगों ने प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना और प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा बीमा योजना करा रखा है। दोनों योजनाओं के लाभ के लिए हर वर्ष आपके खाते से कटते 342 रुपया काटे जाते हैं। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना का प्रीमियम 330 रुपये और सुरक्षा बीमा योजना का प्रीमियम मात्र 12 रुपये वार्षिक है। झारखंड का सबसे बड़ा अस्पताल रिम्स के जनरल वार्ड में कभी कभी बिजली कटने से मरीजों के जान पर आफत आ जाती है। मरीजों के परिजन द्वारा लगातार शिकायत के बाद भी प्रबंधन पर कोई असर नहीं हो रहा है। अब खबर देश विदेश और देश की विभिन्न योजनाओं से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोरोना पर की उच्च स्तरीय बैठक, दिया हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर जल्द अपग्रेड करने का निर्देश। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश में कोरोना से संबंधित स्थिति की समीक्षा के लिए शीर्ष अधिकारियों के साथ एक बैठक की। बैठक में उन्होंने देश में ऑक्सीजन की उपलब्धता, दवाओं, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित स्थिति की समीक्षा की। प्रधानमंत्री मोदी ने अधिकारियों को निर्देश दिया कि वे जल्द से जल्द ऑक्सीजन संयंत्र शुरू करने के लिए राज्य सरकारों के साथ मिलकर काम करें। इस कोरोना महामारी के बीच आसाम के सोनितपुर में तेज भूकंप के झटके, रिएक्टर स्केल पर 6.4 मापी गई तीव्रता। भयंकर कोरोना महामारी के बीच असम के सोनितपुर में बुधवार को सुबह तेज भूकंप के झटके महसूस किए गए। इस इलाके में सुबह 7:51 पर भूकंप के झटके महसूस किए गए। रिएक्टर स्केल पर भूकंप की तीव्रता 6.4 मापी गई। फिलहाल किसी तरह की नुकसान की खबर नहीं मिली है। शादी में लठ चलाने, रिश्तेदारों को बेइज्जत करने वाले त्रिपुरा के डीएम शैलेश यादव हुए सस्पेंड। शादी में लठ चलवाने वाले परिवार और रिश्तेदारों को खुलेआम बेइज्जत, बेहूदगी से बात करने वाले त्रिपुरा वेस्ट के जिलाधिकारी यानी डीएम शैलेश यादव सस्पेंड कर दिए गए हैं। दरअसल सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें डीएम साहब कोरोना के कारण एक शादी समारोह को बेहद ही गलत ढंग से रुकवा रहे थे।
बारातियों पर पुलिस से लाठी भंजवा रहे थे। दूल्हे व उसके रिश्तेदारों से बेहूदगी से बात कर रहे थे। वीडियो वायरल होने के बाद त्रिपुरा के कई भाजपा विधायकों ने मुख्यमंत्री विप्लव देव को पत्र लिखकर डीएम शैलेश यादव को सस्पेंड करने की मांग की। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक डीएम साहब अब सस्पेंड कर दिए गए हैं। श्रीलंका में सार्वजनिक स्थलों पर बुर्का नकाब पहनने पर लगाया गया प्रतिबंध, राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा बताया। श्रीलंका के मंत्रिमंडल ने सार्वजनिक स्थलों पर सभी प्रकार के चेहरे के नकाब को राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा होने का हवाला देते हुए इस पर प्रतिबंध लगाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। हालांकि कोविड-19 से निपटने के लिए मास्क पहनने की अनुमति है। इनको जिंदा जला देना चाहिए, कांग्रेस कारपोरेटर ने सरकारी कर्मचारियों को धमकाया। महाराष्ट्र के पार्टी अध्यक्ष भी थे साथ। महाराष्ट्र में कोरोना संक्रमण से हालात बदतर है, स्वास्थ्य सेवा चरमराई हुई है, लेकिन राज्य की सत्ताधारी महाविकास अघाड़ी के नेताओं की अकड़ में कोई कमी नहीं है। हाल में कई ऐसे मामले सामने आए हैं जब सत्ताधार गठबंधन के नेता कोरोना फ्रंटलाइन वॉरियर्स को धमकाते नजर आए हैं। जाने कैसे ट्वीट पर प्रधानमंत्री मोदी के संकट मोचक बन गए बजरंगबली। मंगलवार सुबह सोशल मीडिया पर प्लेटफॉर्म पर भगवान हनुमान प्रधानमंत्री मोदी के संकट मोचन बन गए। कोरोना वायरस के कारण लोगों की मौत, बेड न मिलना व ऑक्सीजन के कमी की खबरें के बीच मंगलवार भोर से ही ट्विटर पर प्रधानमंत्री मोदी को लेकर नकारात्मक ट्रेंड देखा जा रहा था। तकरीबन 5 घंटे तक हैशटैग फेल्ड मोदी ट्विटर पर टॉप ट्रेंड में था। इसके बाद प्रधानमंत्री ने सुबह करीब 9 बजे देशवासियों को हनुमान जयंती की बधाई दी और बजरंगबली से देश के लिए आशीष मांगा। इस ट्वीट के महज आधे घंटे के भीतर फेल्ड मोदी नीचे आना शुरू हो गया और फिर देखते ही देखते टॉप 10 से बाहर हो गया। देश की राजधानी दिल्ली में हुआ परिवर्तन। दिल्ली में अब एलजी की सरकार, केंद्र सरकार ने जारी किया नए कानून का नोटिफिकेशन। अब दिल्ली में सरकार का मतलब उपराज्यपाल होगा। दरअसल दिल्ली में केंद्र सरकार ने राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय राजधानी राज्य क्षेत्र शासन कानून 2021 यानी GNTCD act को मंजूरी दिए जाने के बाद इसे लेकर अधिसूचना जारी कर दी है। गृह मंत्रालय द्वारा अधिसूचना में कहा गया है कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की सरकार अधिनियम 2021 27 अप्रैल से अधिसूचित किया गया जाता है। इसका मतलब साफ है कि अब उपराज्यपाल की मंजूरी के बिना कार्यकारी कोई कदम नहीं उठाया जा सकेगा। सोना 9200 रुपये हो गया सस्ता, आज 1000 रुपये तक टूट गई चांदी। क्या सोना खरीदने का सही समय आ गया है? बीत गई है दिनों से सोना वायदा बाजार और सरफर बाजार दोनों जगह सस्ता हो रहा है। बीते कुछ दिन पहले ही 48,000 रुपये की ओर बढ़ रहा सोना एक बार फिर 47,000 के नीचे फिसलने को तैयार है। चांदी में भी जोरदार गिरावट आई है।
दुबई और सिंगापुर से ऑक्सीजन के 9 क्रायोजेनिक टैंकर लाई इंडिया एयरफोर्स, युद्ध स्तर पर हो रहा है काम। भारतीय वायु सेना दुबई और सिंगापुर से 9 क्रायोजेनिक ऑक्सीजन टैंकर हवाई मार्ग से पश्चिम बंगाल के पानागढ़ हवाई अड्डे पर लेकर आई है। बुधवार को जारी एक आधिकारिक बयान में बताया गया कि इन टैंकरों को मंगलवार लाया गया है। कोविड-19 के प्रकोप ने देश को 20 साल पीछे धकेल दिया, शिवसेना सांसद संजय राउत ने कहा। शिवसेना सांसद संजय राउत ने बुधवार को कहा कि कोविड-19 के बढ़ते प्रकोप के कारण देश की अर्थव्यवस्था के साथ ही सामाजिक एवं राजनीतिक तंत्र ढह रहे हैं और कहा कि इसने देश को कम से कम 20 साल पीछे धकेल दिया। राउत ने संवाददाताओं से कहा कि कोविड-19 की बदतर होती स्थिति के चलते भारत की साख अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर गिरी है। कोविड-19 के प्रसार को रोकने के लिए मुंबई मॉडल और मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के प्रयासों की प्रशंसा करते हुए राउत ने कहा कि इस मॉडल को देश के हर हिस्से में लागू करने की जरूरत है। यूपी के पूर्व डीजीपी बृजलाल केजरीवाल पर भड़के, कहा केजरीवाल बहुत निकम्मा है, हजारों करोड़ों का विज्ञापन देता है लेकिन ऑक्सीजन टैंकर के लिए पैसा नहीं। उत्तर प्रदेश के पूर्व पुलिस महानिदेशक यानी डीजीपी बृजलाल ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को निकम्मा करार दिया है। पूर्व डीजीपी ने कहा कि केजरीवाल सालाना हजारों करोड़ों का विज्ञापन देते हैं लेकिन ऑक्सीजन टैंकर के लिए उनके पास पैसे नहीं है। बृजलाल ने अपने ट्वीट में लिखा है, निकम्मा अरविंद केजरीवाल केवल केंद्र सरकार को बदनाम करने का प्रयास करता है, ऑक्सीजन का रोना रोता है जबकि उसके पास टैंकर ही नहीं है। विज्ञापन के लिए सालाना हजार करोड़ रुपए है किंतु ऑक्सीजन टैंकर के लिए पैसा नहीं है। पश्चिमी लिबरल मीडिया भारत के शमशान घाटों के इमेज बड़ी खुशी से शेयर कर रही है। कोरोना के मामले बढ़ने से पश्चिमी मीडिया को एक बार फिर से भारत का हमला करने का मौका मिला है। जिस उत्साह के साथ पश्चिमी मीडिया भारत के शवगृहों की फोटो के साथ लेख प्रकाशित कर रही है, उससे यह स्पष्ट हो रहा है कि वे इसी मौके की तलाश में थे। भारत में कोरोना का कहर देख यूएनए का दिल पसीजा, बोला इस देश ने सबकी मदद की है, अब दुनिया की है बारी। भारत में लगातार गंभीर होते कोरोना वायरस से निपटने के लिए पूरी दुनिया से मदद के लिए हाथ आगे बढ़ रहे हैं। इस बीच संयुक्त राष्ट्र ने भी भारत में बढ़ते संक्रमण के मामले को लेकर गंभीर चिंता जताई है। संयुक्त राष्ट्र की 75वीं आम सभा के प्रेसिडेंट वोल्कान वेजकीर ने तो यहां तक कहा कि इस देश ने मुश्किल समय में पूरी दुनिया की वैक्सीन दी है, अब दुनिया की बारी है कि वे भारत की सहायता करे। इस बीच संयुक्त राष्ट्र ने अपने एकीकृत आपूर्ति श्रृंखला के जरिए भारत को यथासंभव मदद की पेशकश की है।
पाकिस्तान के मोहम्मद रिजवान टॉप 10 बल्लेबाजों में है शामिल, कोहली 5वें नंबर पर है कायम। पाकिस्तान के ओपनर मोहम्मद रिजवान आईसीसी की T20 बल्लेबाजी की रैंकिंग में टॉप 10 में पहुंच गए हैं। रिजवान ने जिम्बाब्वे के खिलाफ 3 मैचों की T20 series में शानदार बल्लेबाजी की थी। पाकिस्तान ने 3 मैचों की टी सीरीज में जिम्बाब्वे को 2-1 से हराया था। 28 साल के विकेटकीपर बल्लेबाज रिजवान ने जिम्बाब्वे के खिलाफ पहले और तीसरे Twenty20 match में 82 और 91 रनों की पारी खेली थी। इंग्लैंड के कप्तान इयोन मॉर्गन और भारत के ओपनर रोहित शर्मा को पछाड़कर रिजवान ने टॉप 10 में एंट्री ली है। पहले नंबर पर इंग्लैंड के डेविड मिलान और दूसरे नंबर पर एरोन फिंच हैं। भारत की बात करें तो 5वें नंबर पर विराट कोहली और 7वें नंबर पर KL Rahul मौजूद हैं। भारत से मिले वैक्सीन का एहसान चुकाने को आगे आया कनाडा, 1 करोड़ डॉलर की मदद के किया ऐलान। कनाडा ने कोरोना वायरस की विभीषिका से जूझ रहे भारत की मदद करने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया है। कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि उनका देश कोविड-19 महामारी से निपटने में भारत को 1 करोड़ डॉलर की मदद मुहैया कराएगा। बता दें कि भारत ने कनाडा के मुश्किल समय में उसे सीरम इंस्टीट्यूट में बनी कोवैक्सीन की सप्लाई की थी।
हम रोज़ ऐसे ही न्यूज़ लाते रहेंगे। तो यदि आपने अभी तक cleannews को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले फटाफट सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबा दें ताकि कोई अपडेट मिस ना हो।